अयोध्या में लोगडाउन फोर का आज पहला दिन अयोध्या पुलिस के लिए हत्याओं वा घटनाओं में भरा रहा इसी बीच अयोध्या जनपत के हरिंग्टन गंज ब्लॉक के पलिया प्रतापशाह गाउं के ग्राम प्रधान जैप्रकाश सिंग और रनर प्रत्याशी राम पदारत यादो उर्फ नन्ना यादो के बीच विवाद हो गया इसके बाद हुए खूनी संगर्ष में दोनों पक्षों ने एक दूसरे को गोली मार दी इसमें दोनों की मौत हो गई सूचना मिलने पर स्सपी आशी स्तिवारी समेट भारी संख्या में पुलिस बल मौके पर पहुँचा पुलिस ने शर्फ को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है जैप्रकास सिंग बिजेपी के नेता थे बताया जाता है कि मतक प्रधान जैप्रकास सिंग बिजेपी सांसर लल्लू सिंग का करीवी था गटना की जानकारी होने पर सांसर लल्लू सिंग भी मौके पर पहुँचे थे वारदास से हरकम मच गया मौके पर हजारों की तादाद में लोग एकत्तित हो गए बारी संख्या में पुलिस बल मौजूद है और मामले की जाँच परताल की जा रही है गटना के पीछे आपसी विवाद माना जाता है फैरिंग में घायलूए जैप्रकास सिंग को इलाज के लिए जिलास्पताल में भरती कराये गया है जहां उनकी मौत हो गई जबकि जिलास्पताल में यी बदमाश की भी मौत हो गई दोनों की दुश्मनी काफी पुरानी बताई जाती है फिलाल पुलिस घटना की जाँच परताल में जुटी है वारदात के बाद मितकों के घर में कोहराम मच गया और प्रतकदर्शी ग्रामुलों ने मामले में पुलिस प्रशासन पर शिठिलता का आडोप लगाया है उन्होंने कहा कि प्रधान पर संभावित हमले को लेकर सूचना पहले से ही पुलिस को उपलब्द करा दी गई थी मामले से SSP को भी अवगत कराये गया था लेकिन कोई कारवाई नहीं की जा रही थी प्रधान पक्ष के लोगों ने मामले में इसके पहले चौकी इन्चार्च को हटाने की मांग भी की थी लोगों ने इस घटना का जिम्मेदार पुलिस प्रशासन को बताया है वहीं मामले की जानकारी देते हुए SSP आशिस्तिवारी ने कहा कि या घटना गाओं में हो रही पंचायत के दोरान हुई है दो पक्षों में मकान निर्मार को लेकर विवाद था जिसे सुलजा ने में ग्राम प्रधान मौके पर पहुँचे थे इस दोरान दोनों पक्षों की ओर से हुए विवाद में फैरिंग हो गई जिसमें प्रधान समेट दो लोगों की मौत हो गई दोनों शब को पोसमार्टम के लिए मौचरी भेज दिया गया है और पुलिस मामले की जाच कर रही है अयोद्या से जन्मत नीउस के लिए आजम खां की रिपोर्ट